हेलो फ्रेंड्स, operating system के लेक्चर नंबर 15 में आपका स्वागत है। आज हम लोग डिस्कशन करेंगे, दो टॉपिक हैं हमारे सामने, पहला कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग और रेसिंग प्रॉब्लम। रेसिंग प्रॉब्लम या रेस कंडीशन भी आप बोल सकते हैं इसको। तो सबसे पहले context switching, it is required to maintain the resource allocation between two or more processes. Context switching generally performed by the operating system. तो इसमें डेफिनेशन में देखिए क्या लिख रहे हैं कि process of transferring control of the CPU from currently running process to another process from the ready queue. सीधी सी बात है कि हमारे पास दो प्रोसेस होंगे, P1 और P2। हम अभी दो की बात कर रहे हैं, ये तो प्रोसेस बहुत सारे हो सकते हैं, पी एन तक जा सकता है, लेकिन अभी इनिशियली चूंकि अंडरस्टैंड करना है हमको, तो हम ये मान के चलें कि हमारे पास दो प्रोसेस है, पी वन पी टू या फिर पी जीरो पी वन, आप कुछ भी नंबर रख लें। और इन दो प्रोसेस में एक कॉमन है हमारे पास सी पी यू। तो सी पी यू तो कि, किसी भी परिस्थिति में किसी एक को ही सर्विस दे सकता है। जब सीपीयू किसी एक प्रोसेस को सर्विस दे सकता है, इसका मतलब है कि हमें इन दोनों में को कुछ न कुछ ऐसे शेड्यूल करना होगा कि हम सीपीयू को एक समय में एट ए टाइम केवल एक प्रोसेस की सर्विस के लिए एलोकेट करें, और यही व्यवस्था प्रोवाइड करता है हमारा कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग। हमको स्विच कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग, यहाँ हमने सी एस से आपको दिखाया है कि कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग वो प्रोविज़न है जिसके द्वारा एक कॉमन रिसोर्स को शेयरेबल बनाया जाता है और टू और मोर प्रोसेस के बीच में। तो स्वाभाविक है कि कोई प्रोसेस अगर यहाँ पर रन कर रहा, मान लेते हैं यहाँ पी वन रन कर रहा है, तो पी जीरो हमारा रेडी क्यू में होगा, और अगर यहाँ पी जीरो रन कर रहा होता तो पी वन रेडी क्यू में होता। इस तरह से हम इस बात को समझ सकते हैं। अब कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग का काम है किसी भी रनिंग प्रोसेस में उसके कॉन्टेक्स्ट को, उसके स्टेटस को, जिसमें प्रोग्राम काउंटर है, रजिस्टर है, स्टैक है, उसके अपने डेटा है, वैल्यू है, उसका कोड है, उसका कंप्लीट स्टेटस को उसके प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक में सेव करना, प्रोसेस को रनिंग स्टेट से रेडी स्टेट में ट्रांसफ़र करना, या जैसा रिक्वायरमेंट होगा उनको वहाँ से वेट स्टेट में डालना, सस्पेंड स्टेट में भेजना, और दूसरे प्रोसेस को रन स्टेट में ट्रांसफ़र करना, ये विशेष कर से कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग का काम है। तो आप इसी बात को हम यहाँ पर लिखे हुए हैं कि process the transfer control of the CPU from currently running process to another process from the ready queue. Next point क्या कहता है कि when the running process request some IO operation, कब? जब कोई भी रनिंग रिक्वेस्ट आईओ का डिमांड करता है वो, अगर कोई किसी सर्विस में प्रोसेसिंग के दौरान उसको आईओ सर्विस का रिक्वायरमेंट है तो उसको हम ट्रांसफ़र करेंगे। When the running process wait for some event, अगर किसी पर्टिकुलर इवेंट के लिए वेट कर रहा है कुछ समय के लिए, तब भी हमको कॉन्टेक्स्ट स्विच करने की ज़रूरत पड़ेगी। या when the running process preempted as per scheduling criteria, scheduling criteria में हम लोगों ने देखा था कि फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व में तो प्रीएम्प्शन की बात नहीं थी, लेकिन shortest job first preempted process है, प्रायोरिटी शेड्यूलिंग प्रीएम्प्टेड प्रोसेस है, राउंड रॉबिन तो 100% प्रीएम्प्टेड शेड्यूल है। तो इस तरह के शेड्यूल में हमको ज़रूरत पड़ेगी कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग की। तो कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग एक्चुअल में अगर यहाँ पर आप देखें तो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जितने भी प्रोसेस हैं वो कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग के थ्रू सीपीयू या कोई भी रिसोर्स, हम ऐसा नहीं करें कि सीपीयू की बात होगी, दूसरे रिसोर्स को भी ये शेयर करेंगे। तो जब भी किसी रिसोर्स को शेयरेबल मोड में यूज करना है तो हमको कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग की ज़रूरत होगी, ताकि एक समय में सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रोसेस उस रिसोर्स का यूज कर सके। अगर रिसोर्स हमारे पास एक से अधिक है, सबके लिए अलग अलग दे दिए, तब तो कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। या फिर अगर हम first come first serve mode में यूज कर रहे हैं, process one by one linear fashion में यूज कर रहे हैं, तब हमको कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन यहाँ कॉन्करेंट प्रोसेस की बात हो रही है, एक ही समय में बहुत सारे प्रोसेस हैं जो किसी कॉमन रिसोर्स को शेयर करने की कोशिश करेंगे, तो हमको कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग वो मेथड है जिससे एक से अधिक प्रोसेस को एक कॉमन रिसोर्स को शेयर करने के योग्य हम बनाते हैं, ताकि आसानी से शेयरिंग हो सके। बात समझ में आ गई। अब जरा सा आगे हम बढ़ें, हम रेसिंग प्रॉब्लम की बात करें, रेसिंग कंडीशन की बात कर रहे हैं, तो इसको समझने के लिए एक छोटा सा हमने एग्जाम्पल दे रखा है। हम आशा रखते हैं कि इस एग्जाम्पल के बाद आप एक बेसिक लॉजिक आपको मिल जाएगा कि कैसे हम रेसिंग प्रॉब्लम है क्या और ये कैसे हैंडल करेंगे। हैंडल तो आगे हम के लेक्चर में हम करेंगे, लेकिन पहले हम समझने की कोशिश करेंगे कि रेसिंग कंडीशन होता क्या है। अब जरा विचार कीजिए कि हम एक यूनी प्रोसेसर की बात करें, हमारे पास एक ही सीपीयू है, हमारे पास दो प्रोसेस हैं और ये प्रोसेस एक निश्चित रिसोर्स ए की हम बात कर रहे हैं। ये, ये हमने बना रखा कोई एक रिसोर्स है, एक फाइल है, ये एक फाइल आप मान सकते हैं कि एक कॉमन फाइल है जिसको दोनों ही प्रोसेस शेयर करते हैं।
अब उसको कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग के थ्रू सीपीयू से हम रन करने की कोशिश करेंगे तो क्या हमारे रिसोर्स पर या हमारे फाइल पर कोई असर पड़ता है, हम यही देखने की कोशिश करेंगे। और इसको आसानी से समझने के लिए हमने एक सिंपल सा एग्जाम्पल लिया है, ये हमारा एग्जाम्पल है। और जरा सा देखिए, program to process the user account. हमने मान रखा है कि ये जो हमारा ये है, ये एक फाइल है, ये यूजर का अकाउंट फाइल है। अब हर यूजर बैंक में अकाउंट खोलता है तो उसका एक निश्चित अकाउंट नंबर है और उस अकाउंट नंबर तो एक वेरिएबल हो गया, वो कहीं ना कहीं उस अकाउंट नंबर में एक मेमोरी शेयर करेगा और वहाँ पर एक अमाउंट हमारा रखा हुआ है, मान लेते हैं हमारे अकाउंट में वन थाउजेंड रुपीज़ है अभी, और हमने दो प्रोसेस बनाया है। ये दो प्रोसेस इस तरह से हम मान के चले कि मान लेते हैं हमने हमारे पास अकाउंट है, हमने किसी पर्सन को एक चेक काट के दे दिया दो सौ रुपये का, हमारे पास एट प्रेजेंट वन थाउजेंड अकाउंट में है, हमने किसी को दो सौ रुपये का चेक काट दिया है और दूसरे दिन हम अपने अकाउंट में दो सौ रुपये जमा करने जाते हैं। कंडीशन दोनों आप समझ रहे हैं कि आज हमने अकाउंट किसी को चेक दिया दो सौ रुपये निकालने का, वो डेबिट होगा हमारे अकाउंट से, और दूसरा पर्सन को हमने भेजा या हम खुद ही चले गए बैंक में दो सौ रुपये, आज हमने चेक दिया, वो आदमी भी कल दो दस बजे बैंक पहुंचा, वो अपना विड्रॉल के लिए उसने अप्लाई किया, चेक जमा किया कि हमको दो सौ रुपये दिया जाए, और हम उसी टाइम में दो सौ रुपये जमा करने चले गए। अब ज़रा देखते हैं रियल लाइफ सिचुएशन में रियल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के समय क्या-क्या स्थिति होगी। और उसमें हमने कंडीशन एक लगा रखा, मान लेते हैं ये तो तय है कि ये दोनों प्रोसेस है P1 और P0। P0 और P1 जो प्रोसेस हमारे पास रन कर रहे हैं कंप्यूटर में, ये दोनों ही प्रोसेस उसी अकाउंट से रिलेटेड है, उसी अकाउंट को हैंडल करेंगे, एक्सेस करेंगे। शर्त यही है कि P1 process दो सौ रुपया डेबिट करता है और P1 process दो सौ रुपया क्रेडिट करता है। P0 निकालता है दो सौ रुपया और P1 दो सौ रुपया जमा करता है। इस बात को तो आसानी से समझा जा सकता है कि हमारे पास अकाउंट है, एक आदमी चेक लेके गया कि उस अकाउंट से हमको दो सौ रुपये दीजिए, बैंक वाले दे देंगे क्योंकि उन, उनको चेक वेरीफाई करेंगे, पेमेंट करेंगे, और हम गए दो सौ रुपये जमा करने के लिए अब उसी अकाउंट में, तो स्वाभाविक है कि हम ये दोनों ही प्रोसेस एक ही पर्टिकुलर अकाउंट को एक्सेस करेंगे।
और क्या होगा तब जब दोनों कॉन्करेंट प्रोसेसिंग शुरू हो और दोनों एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा हैंडल किए जा रहे हैं। एक से अधिक ऑपरेटिंग सिस्टम से भी हैंडल किए जा सकते हैं, लेकिन अभी हम मान के चल रहे हैं कि हमारे बैंक में मल्टीटास्किंग मोड में multi processor parallel computing distributed computing form में लगा हुआ है, एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम नेटवर्क है और अलग-अलग काउंटर पर एक ये काम हो रहा है। एक आदमी पैसा निकाल रहा है, एक आदमी पैसा जमा कर रहा है, दो अलग काउंटर है और दोनों ही काउंटर पर एक ही अकाउंट को एक्सेस करने के लिए हम पहुंचते हैं। अब जरा सा विचार करें, ऑपरेटिंग सिस्टम को ये राइट है कि इन दो प्रोसेस में एक बात तो पहले हमको समझ लेनी है कि केवल सीपीयू किसी एक प्रोसेस को एलोकेट होगा, वेदर P1, P0 और P1, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। सीपीयू को या तो P0 access करेगा या फिर P1 करेगा, दोनों एक साथ नहीं कर सकते। ये अलग बात है कि दोनों एक साथ आए हैं, दोनों को अपना रिक्वायरमेंट है और दोनों क्या काम करेंगे। बेसिक एल्गोरिदम हमने एग्जाम्पल के लिए बनाया है, बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है। ये क्या करता है, सबसे पहले जब भी हम पैसा निकालने जाएंगे तो हमारा ऑपरेटिंग प्रोसेस क्या करेगा, जाएगा उसको रीड करेगा। रीड करने के बाद उनको मिला ए का अकाउंट वन थाउजेंड है, स्वाभाविक है, तो ए माइनस टू थाउजेंड मतलब दो सौ रुपये निकालने हैं, हम उसमें से निकालेंगे। निकालने के बाद जो बैलेंस बचेगा उसको हम राइट कर देंगे यहाँ के, ठीक है एक हज़ार रुपये थे और उसको हम राइट करके यहाँ पर स्वाभाविक है कि वन थाउजेंड से निकाले तो एट हंड्रेड बचा। उसके बाद पी वन आता है, पी वन इसको रीड करता है, ए पी वन का अपना सोर्स कोड है, अपना प्रो, प्रोग्राम है, अपने वेरिएबल है, ये वहाँ से तो सिर्फ डेटा को शेयर किया, इसने ए को रीड किया, A equal to A plus two hundred, two hundred add किया, राइट किया तो फिर से वन थाउजेंड कर दिया, हमारा काम हो गया। हमारा अमाउंट जितना था उतना ही है। एक प्रोसेस पी वन आया, उसने दो सौ रुपये निकाला, फिर प्रोसेस पी वन आया, उसने दो सौ रुपया जमा कर दिए, हमारा अकाउंट बैलेंस है, प्रॉब्लम सेटिस्फाइएबल है। लेकिन थोड़े देर के लिए आप विचार कीजिए कि ये प्रोसेस कंप्यूटर पर चल रहे हैं, क्या होगा जब इस प्रोसेस को हम रन कर रहे हों और बीच में ही कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग हो जाए। अब जरा विचार कीजिए, हम इस स्थिति की बात कर रहे हैं, P zero then P one then P zero. P zero आता है, अकाउंट को एक्सेस करता है, A equal to one thousand, A equal to A minus two hundred, यहाँ पर होता है 800। और यहाँ के बाद जब हम प्रोसेस कर रहे थे, हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम किसी भी कारण से, मान लेते हैं हमने राउंड रॉबिन शेड्यूल चलाया है और यहाँ आने के बाद वो कॉन्टेक्स्ट स्विच कर देगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इतना पावरफुल है कि वो इस बात का ख्याल नहीं रखेगा कि आप कहाँ पर हैं या क्या काम कर रहे हैं, उसको जब भी ज़रूरत होगी वो कॉन्टेक्स्ट स्विच कर सकता है। आप वेट कीजिए, दो, दो इंस्ट्रक्शन आपने रन कर लिया है, दो instruction, instruction number one, instruction number two, इसके बाद यहाँ पर आप वेट कीजिए, फिर थ्री में जाएंगे। वेट करने का मतलब है कि जो ही हमने इसको कॉन्टेक्स्ट स्विच किया तो सीपीयू थोड़ी वेट करेगा, सीपीयू तो वेट करेगा नहीं, तो सीपीयू इमीडिएट P1 process को लोड करेगा कि भाई ठीक है इनको वेट करने दीजिए, आप दूसरा प्रोसेस लाइए। प्रोसेस P1 आया, अभी उसने उसी वैल्यू को रीड करना है 1000, इसने भी रीड किया 1000, इसने प्लस 200 किया 1200, उसके बाद ये राइट कर लिए, तो राइट किए मतलब यहाँ पर वैल्यू इन्होंने कर दिया 1200। हमने इस प्रोसेस के दो लाइन को एग्जीक्यूट किया है, फिर P1 को एग्जीक्यूट किया, फिर जब ये टर्मिनेट हो जाएंगे, स्वाभाविक है कि ये टर्मिनेट हो जाएंगे, तो वापस इनका टर्न आएगा, फिर ये आएंगे। वे ये क्या किए, प्रोसेस P0 अपना प्रोसेसिंग आधा कर चुका था, अब वो तीसरे नंबर पर आया, तीसरे नंबर पर आया तो राइट ए, ए का वैल्यू क्या है 800, इस को कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये 800 करके बाहर निकल गए। अब जरा विचार कीजिए, प्रॉब्लम वही था, हमने सीक्वेंशियल अगर चलाया था एक के बाद एक तो हमें कोई समस्या नहीं थी, लेकिन अभी जो स्थिति है, अभी जो काम हमने किया, इसमें दोनों को कोऑपरेटिंग प्रोसेस के तौर पर चलाया, एक ही साथ चला दिया और एक ही साथ चलाया और बीच में हमने कॉन्टेक्स्ट स्विच किया। हमने नहीं किया, ऑपरेटिंग सिस्टम ने किया, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम इसे कॉमन फाइल को एक्सेस कर रहा थे, ये दोनों ही प्रोसेस कॉमन फाइल को एक्सेस कर रहे थे। इस प्रोसेस को इस बारे में कोई जानकारी नहीं है कि कोई प्रोसेस P0 भी इसी फाइल को एक्सेस कर रहा है। फाइल ओपन था, इस, इन्होंने रीड किया, इसने रीड किया। बात समझ में आई? अब इसको दूसरे तरीके से भी आप रन करें, मान लेते हैं एक दूसरा स्टेट कंडीशन जरा देखिए, इस कंडीशन में, इस कंडीशन में क्या स्थिति होगी, जरा हम लोग फिर से दूसरे कंडीशन पर विचार करें।
इसका ठीक उल्टा काम हम करें। मान लेते हैं हमारा प्रॉब्लम स्टार्ट होता है प्रॉब्लम P1 से। Read A means 1000 plus 200, total value 1200। ये अभी रन स्टेट में है, रैम में है, वहाँ से हमने डेटा लिया था, रीड किया था 1000, बिल्कुल इनिशियल स्टेट की हम बात कर रहे हैं। और इससे स्विच नहीं करके हम इस पोजीशन पर इंस्ट्रक्शन 1 2 के बाद स्विच करके हम चले आए यहाँ, कॉन्टेक्स्ट स्विच किए। स्विच करने के बाद P1 के पास आए, P1 ने रीड किया वैल्यू 1000 माइनस 200, इन्होंने किया एट, 800, ये राइट किए, इसको चेंज करके 800 कर लिए, 800 किए, ये यहाँ से टर्मिनेट हो गया। टर्मिनेट होने के बाद अब ये कंट्रोल हमारा इमीडिएट यहाँ से नंबर, लाइन नंबर 3 पर जाएगा और ये अपना प्रोसेस किए हुए थे 1200, इन्होंने 1200 ऐड कर दिया। अब आप आसानी से समझ सकते हैं कि रेस कंडीशन में प्रॉब्लम क्या हुआ। अगर हम प्रोसेस को बारी-बारी से रन कर रहे थे तो हमें कोई समस्या नहीं थी। प्रॉब्लम तब आई जब किसी रिसोर्स को हमने शेयर कर दिया और ड्यूरिंग प्रोसेसिंग किसी भी कारण से, अगर तीसरे कंडीशन की हम बात यहाँ कर लें कि when the running process preempted as per scheduling criteria, हमारे पास राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग था, राउंड रॉबिन ने शिफ्ट कर दिया कि नहीं भाई आपको हम पूरा टाइम नहीं देंगे, आपको टू इंस्ट्रक्शन रन करने का टाइम देंगे, तो टू इंस्ट्रक्शन के बाद शिफ्ट हो गया वो। और संजोग ये था अगर P1 process दूसरे किसी डेटा पर काम कर रहा था होता तो हमें दिक्कत नहीं थी। दिक्कत कहाँ आई जब हम कॉमन रिसोर्स को शेयर कर रहे थे। ये रिसोर्स हमारा अकाउंट नंबर था संजोग से, और हमने उस अकाउंट नंबर में ट्रांजैक्शन की बात की है। तो जब हम ट्रांजैक्शन कर रहे होते हैं तो या तो आप अब क्या करेंगे, इस प्रॉब्लम से तो बचने की ज़रूरत है, रेसिंग कंडीशन नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हमारा डेटाबेस इनकॉन्सिस्टेंट हो जाएगा, इसकी कंसिस्टेंसी पर सवाल उठ गया। वन थाउजेंड रुपये हमने जमा किए थे, हमने दो सौ रुपये निकाला, हम दो सौ रुपया जमा किए, अब हमको दो सौ रुपये बढ़ा हुआ मिल रहा है, दूसरी कंडीशन में दो सौ घटा हुआ मिल रहा है। तो दोनों ही प्रॉब्लम गड़बड़ है। जिस भी मोड में आप कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग के बाद अगर इस तरह से आप रन कर देते हैं तो स्वाभाविक है कि हमारा पूरा का पूरा डेटाबेस ही इनकंसिस्टेंट हो गया, हमारा पूरा फाइल ही करप्ट हो गया एक तरह से। उस फाइल का कोई मतलब नहीं है जब हमारे पास डेटा ही प्रॉपर नहीं रहा तो अब उस डेटा पर कोई भी प्रोसेसिंग करेंगे क्या फ़र्क पड़ता है।
हमारा ये कहना है कि ऐसा हो सकता है कि किसी एक पर्टिकुलर इंस्टेंट्स ऑफ टाइम में दोनों ही प्रोसेस एक साथ आए। ये साल में एक ही दिन हो सकता है, लेकिन एक ही दिन में इनकंसिस्टेंसी तो आ गई, डेटाबेस तो हमारा गड़बड़ हो गया। अगर साल में 11 महीने तक हम बारी बारी से ट्रांजैक्शन कर रहे थे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन जिस दिन ये स्थिति आई उसी दिन तो डेटाबेस इनकंसिस्टेंट हो गया। और यहाँ सिर्फ दो प्रोसेस की बात हो रही है। आप जरा सा विचार कीजिए कि आज के हमारे ज़माने में अब हम लोग मास्टर डेटाबेस की बात करते हैं, लार्ज स्केल पर डेटा को शेयर करने की बात होती है, डेटाबेस का पूरा पूरा सब्जेक्ट ही हमने बना रखा है डेटाबेस मैनेजमेंट का। तो एक छोटे से डेटा जो एक सिंपल अकाउंट था उसमें दो प्रोसेस के आने के बाद इस तरह की कंसिस्टेंसी हो सकती है। तो अगर 10 प्रोसेस होते तो क्या होता, बाद में हम इसकी रिकवरी नहीं कर पाएंगे। और ये तो एक डेट अकाउंट के साथ की बात है। अगर इस तरह से हमारे पास 200 प्रोसेस हो और 2000 अकाउंट हो तो फिर कंप्यूटर का कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा। इस तरह के प्रोसेस को हम रन नहीं कर सकते हैं। मतलब सीधा है कि जब हम किसी प्रोसेस को एक साथ रिसोर्स शेयर करने की बात करते हैं तो प्रोसेस के बीच कहीं ना कहीं सिंक्रोनाइजेशन की बात होनी चाहिए, कंसिस्टेंसी की बात होनी चाहिए, रिसोर्स शेयरिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, ना हमारे सॉफ्टवेयर में कोई अंतर आना चाहिए, ना हमारे प्रोग्राम में डेटा होना चाहिए, ना हमारे हार्डवेयर में प्रॉब्लम होना चाहिए, ना हमारे डेटाबेस में प्रॉब्लम होना चाहिए, ना हमारे रिसोर्स में प्रॉब्लम आना चाहिए, रिसोर्स के स्पीड पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। ये हार्डवेयर इंडिपेंडेंट हमारा प्रोसेस शेड्यूलिंग भी होनी चाहिए, ताकि ऐसा नहीं हो कि किसी एक पर्टिकुलर हार्डवेयर पर हम काम करें, दूसरा हार्डवेयर चेंज कर दिया तो शेड्यूलिंग हमारा गड़बड़ हो गया। तो इन्हीं सारे प्रॉब्लम पर विचार करते हुए आगे के टॉपिक पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। कोऑपरेटिंग प्रोसेस को कैसे सिंक्रोनाइज किया जाए, इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन को किस तरह से परफॉर्म किया जाए, किस तरह का व्यवस्था हम बनाएं, क्या हमारा सिस्टम होगा ताकि हमारा कोई भी डेटाबेस या हमारा सिस्टम इनकंसिस्टेंट ना हो, कंसिस्टेंट रहे। आप कोई भी प्रोसेस करें, कहीं भी आप स्विचिंग करें, क्योंकि मल्टी प्रोसेसिंग मल्टी प्रोसेसिंग सीमा वो भी यूनी प्रोसेसर, हमारे पास तो एक ही कंप्यूटर, हमारे पास एक सौ तरह के प्रोग्राम है, हर प्रोग्राम को हम रन करना चाहते हैं, लेकिन इस प्रोग्राम के रन करने में हमको किसी भी तरह के प्रॉब्लम, खास करके रेस कंडीशन या रेसिंग जो प्रॉब्लम हम जिसको बोल रहे हैं, ये रेस कंडीशन की स्थिति में भी कंसिस्टेंसी बना रहे, इस बात का विशेष हम ध्यान रखेंगे। अगर हम ऐसा नहीं कर पाते हैं तो हमारा प्रॉब्लम सिस्टम प्रोसेस मैनेजमेंट का ही पूरा फेल हो जाता है। तो अगले क्लास में अब इन्हीं तरह के प्रॉब्लम के सॉल्यूशन की तरफ हम बढ़ेंगे। हम देखने की कोशिश करेंगे कि बहुत सारे प्रोसेस आप कोऑपरेटिंग मोड में का आप काम कर रहे हों या तो उनमें सिंक्रोनाइजेशन होनी चाहिए, सिंक्रोनाइज्ड मैनर में काम हो, ताकि हमारे डेटाबेस और हमारे प्रॉब्लम में, हमारे प्रोग्राम में, हमारे हार्डवेयर में, हमारे रिसोर्स में, थ्रूपुट में किसी तरह की का कोई समस्या ना आए और हम अपने कंप्यूटर को आसानी से ऑपरेट कर सकें। ऑपरेट करने के लिए हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो हमारा एल्गोरिदम प्रॉपर वे में काम करे और जिससे हमारे किसी भी प्रोग्राम, कोड, रिसोर्स या किसी और भी कंडीशन में इनकंसिस्टेंट नहीं हो, हमारा प्रोग्राम पूरा कंसिस्टेंट हो, ताकि हम इजी वे में प्रोग्राम को हैंडल कर सकें। आज के लिए इतना ही और रेस्ट अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे। Thank you.